नवस्काव दर्श्रावित वती थी मां फर येक वर आपनू स्वाग अच्छे अती थी लेवो गारेकरम के जे कारेकरमां विश्ष्ट वेक्ते दों साथे आपनी मुलाक्त करवेशे अने वातों गरेशेंद्र 352 एपीसोड लगभग एउ धतू होए कि 352 एपीसोड थही गया होए कोई सीरियल ना कोई प्रोग्राम ना हेले पच्छी रूटीन टॉन मां इंट्रूज लेवाता होए जाईशू सेलिब्रीटी जे फाइन डिसेट करला क्वेश्चन्स अथवादों बची एक्स्टेम सतात आपने छला किटलाई दीवस्ती आपने लोगो कोई प्रोमोस पन जोए आ एपीसोड ना जेटली आपने इगरने से एटली पन इगरने सत्यारे मने आ शो मां गेश्ट साथे वाद करता थाई छे कारण के आजे आपनी साथे छेक एवू व्यक्तित्व के जे व्यक्ति सामें खुला आवाज आवी ने कितू के यस आमारी नबड़ाई छे अने तमारे बदाय मने आ नबड़ाई साथे जविकारवानी छे अने ब्लंटली के छे के यस आई लक्ष्मी आई ही जड़ा आपनी साथे कारेक्रम मां आजर छे लक्ष्मी जी नमस्कार लक्ष्मी जी बहुत हिम्मत इखटी करनी पड़ दिये, ये कहने के लिए कि मैं हिजडा हूँ, ये हिम्मत इखटी करनी पड़ी या लोगों का इतना प्रेशर था कि उससे तंग आके बोला कि हां मैं हिजडा हूँ, हुआ था क्या? नहीं, तंग तो नहीं हुआ था, मतलब मुझे जहां तक बच्चपना याद आता है, अगर लोगों ने मुझे हिजडा, गूड, मामू, छक्का करके चड़ाया होगा, तो मैंने कभी जवाब नहीं दिया, बच्चपन में अगर अगर आप ये मेरी किताब, आज में कुजडा में इस किताब के जरियर से ही आई हुई हूँ, कि शुर्भाई ने इसका मराथी से कुजडाती उन्नुवात किया है, और हूँ हिजडो, हूँ लक्ष्मी, तो क्या बुरा है, अप मर्द हैं, एक और अपने बताया कि मुझे हिजडा, छक्का, गूड, ये सब के के बलादे हैं, आप लोग देवा अंक, आप बहुत अच्छे रिपोर्टर हैं, और आप जल्दी किसी को बोलने भी नहीं देते हैं, ये भी मुझे पता है, और ये कोई थांसन, तो मैं ये कहना चाहती हूँ, कि अगर आप पुरुष हैं, और आपको कोई पुरुष कहें, तो आप क् कोई जवाब देगा, मैं हिजड़ा थी, और अगर मुझे हिजड़ा बोलती थे, सिर्फ यही विचारा आता था, कि मैं हिजड़ा हूँ, मुझे पता है, आपको क्या बोलने की जरुरत है, कोई जरुरत नहीं है, और जब वही मेरे वजूद को आप कलंकित करना चाहते हो, तो समाज को तो मैं नहीं कलंकित होने वाली, और मैं किसी का कुछ भी सुनके लेने वाले मसे नहीं थी, बाइदे टाइम में बहुत, मतलब मेरा बच्पना बच्पना यही नहीं था, मैं बहुत जल्दी बड़ी हो गई, और मैं एकदम बेरी ब्लंट थी, और मतलब कोई मुझी चिराताता तो मैं उसको और चारगुना जाधा चिडा देते थी, या कोई मुझे कुछ हीन भावना से देखता. तो मुझे मैं सामने वाले को इतना हैसास देते थी, कि उसका कोई वजूद नही है मेरे सामने, या मुझे जरुत नहीं है कि मैं आपसे मिलू हु या मैं आपकी तरफ देखू भी तो ये मेरा ये आटिट्यूट रहा है और मैं हमेशा सोचती हूँ कि मतलब आज लोग कहते है कि हिज्रा एक कलम के शब्द है ये है वो तो ये लक्षमी हिज्डे ने एक उम्र होती है अभी इस मैचुरिटी में आप इस सब परिस्थितियों का सामना करने के लिए सक्समें बिल्कुल फीट है तो आपने सुना नहीं की मेरे पास बच्वन था ही नहीं वही मुझे जानना है क्योंकि 3-4-5 एपिसोड में अपने बताया है कि मेरा बच्वन था यही कहां चला गया, सीधा मुझे फिल हुआ कि मैं जवान हो गई, मुझे वही उस उस दाइरे की बात करनी है क्योंकि ये देखिए जब मैं अंदरूनी बात कहने के लिए मुझे वही बात जानी है कि एक्स्वाइटेशन हुआ होगा एक्स्वाइटेशन मेरे व्यक्तित्व का हुआ, मैं फेमिनाइन थी तो मेरे सेक्शल अब्यूस हुआ, विन अवस वेरी यंग और उस वक्तित्व वो ज़रूरी नहीं है, मुझे डिसक्स करनी की पर हुआ था, यह और मेरे बच्पन में जब शोशन हुआ था, और जब मुझे अब रेज़ यूर वोइस अब टाइम? नहीं, तब बच्चे को कुछ पता नहीं रहता है, जब छोटे बच्चे को पता नहीं रहता है, तो आप उतने पावर नहीं रहते कि आपका, आप आवाज उठा सको, और यह बहुत कम उमर में हुआ था, और जब जिस वक्त, अगर फिफ्ट स्टैंडर्ड, सिक्स्टैंडर्ड में बोले, तब ही भी बच्चा था, तो जब उस वक्त में, तब मैंने रेस किया, जब मुझे एहसास तो यह गलत है, तब मैंने रेस किया, और बंद किया, कि सामने वाले को, और या तब से मैंने डिसीजिज़न लिया, कि आग से मैं शोषिड नहीं हुगा, और यह मेरा हक है, कि मैं किस के साथ बात करूँ, मैं किस के साथ खेलो, में मिझे क्या पढ़ाई करना चाहिए, या पता चला कि मेरा बच्पन में शोशन हुआ था और वो शोशन इसके लिए हुआ था क्योंकि मैं फेमिनाइन थी स्तिरित्वत मेरे अंदर बहुत जादा था और उस वक्त मुझे खुद को पता ही नहीं था ना कि दुनिया कैसी होती है और उस हमें टेक्नोलोजी इतनी बड़ है आज टेक्नोलोजी ने उन्हें जवान कर दिया पर मेरे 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 शोशन ने मुझे जवान कर दिया और तब से मैंने डिशिजन लिया कि बस तो बस है बहुत ताइम मेरे बढ़ते वक्त उमर में मैंने देखा है कि मेरे मुझे हिज्रा बहुते हैं इस उमर में आपको ल एक हिम्मत आये, एक होंसला बढ़े, किन-किन लोगों ने इसमें आपकी मदद की थी, किनों ने, किस-किस लोगों ने आपका होंसला बढ़ाया था, कि यस लक्समी, don't worry, जो भी है, उसमें अशोक्राव कवी का नाम है, उसके पहले मेरी माँ का, कवी तो बहुत देर के बाद ये, Mr. Kavi, आपको मदद करेंगे? देखिए, मेरी माँ बहुत supportive रही बच्पन से, और कोई भी मा रहती, अपने बच्चों के लिए बहुत caring थी, तो my mother, Mrs. Vidyavati Chandradevatarapathy, was and is. आज तक मेरी माँ मेरी बहुत supportive, और मेरी पोजशन है मेरी माँ, मेरा, everything is around my mother. मेरी मा के, वो English में कहा हूँत है, God could not be everywhere, so he created mother. So she brought you to Mr. Kavi? No, no, she didn't. Okay. उन्होंने नहीं. मेरी एक बहुत अच्छी, हमेशे मेरी बड़े उम्र के लोग मेरे फ्रेंड रहें, और बहुत educated और बहुत अच्छे, उसमें से एक Sangeetha अंटी भी थी. Okay. तो Sangeetha अंटी ने मुझे पहले ही बोला था कि बच्चा, मैं dance तब तक डिप्लोमा कर चुकी थी वरतनाटे में और मैंने dance school, उन्हेंने बोला मेरी बेटी को dance सिखा, Lakshmi dance school चालो कर, मैं बोले आंटी, आपको करना चाहिए, तो आज वो लड़की की शादी हो चुकी है, I could not, मैं शादी में नहीं जा पाई, पर Sangeetha सेथी ने, और उन्होंने मेरी English का प्रभुत्वता, बहुत सारा grammatical mistakes अगर होता था, वो मुझे Shakespeare देती थी पढने के लिए, a wonderful supportive woman मेरे area में, उन्होंने कहा, एक दिन ऐसे बेटे-बेटे, अशुक रावकवी का article आया था, तो बो के summer vacation में, तो मैं अशुक रावकवी को मिलने गई, और मैंने अशुक को बोला कि दुनिया मुझे चक्का माम हो, गुड, दुनिया के थी abnormal, क्या मैं, तो अशुक ने तब कहा, बेबी, your normal, दुनिया आजवाज़ी abnormal है, तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए, तुम्हें अगर पांचवी कक्षा में, summer vacation में, जेंटलमेन से मिलने के बाद, एक कुछ बदली, हिम्मत बढ़ी, बागे की लाइफ की बात करेंगे, एक छोटे से ब्रेक बाद, दर्श्रम के दूर समय थे वशे, वीराम नू विरामबत फरियकार सौगेच शापनू कारेगरम आती थीमा, लक्षमी जी आपका एक अंदाज बहुत हटके, जब भी नाम बोलते हैं तो बच्चन याद आ जाते, विजय दिनाना च्वान, लक्षमी नारा एंट्री पाठी, यूनो देवांक, आपकी मूच और वो दाड़ी भी अमिता बच्चन की याद दिला थी, मुझे आपको उदार नहीं रखते हैं, अगर मैंने तारिफ कर ली तो आप कर देना है, अरे आप बड़े प्यारे होना, ठीके, फाइन, ये जो अंदाज है, क्योंकि आपने बताया कि, पा अच्छे डरने की जरुवत नहीं है, दुनिया सिर्फ ताने देनों वाले उतने तक सिमित नहीं है, दुनिया बहुत बड़ी है, उसके बाद वो पहली सोच क्या आई थी, क्या करना है, क्या बनना है, क्या हांसिल करना है? देखे, मुझे हमेशा डांसर बनना था, तो मैंने डांस कूल तो खोली ली थी, और मैंने अपना पूरा कॉंसें, मेरे बेस फ्रेंड्स मेरी किताबें थी, मुझे पढ़ने का बहुत शोक था बच्पन से, और मेरा डांस, स्टेज पे जब मैं डांस करती थी, तो मुझे बच्पन में पढ़ाता मैंने, I'm not the crowd, I'm the face in the crowd, W.H. Longfellow की ये कवीता में मैंने पढ़ाता, I shall perish, die not my name, it shall be carved in the marbles to be remembered, तो वो बच्पन से मेरे कुछ इपके रहा, मुझे कभी यह नहीं लगा कि मैं शोचल वर्क में कभी जाओंगे, एक अंदर उनी बात, लक्षमे में इत पर से ये जो feeding होता था, book reading की वजा से, तो नए नए शब्द भी आते थे, receiving capacity भी अच्छी थी लक्षमी की, delivering capacity भी बहुत अच्छी थी, लेकिन, अगर लक्षमी हिजडा नहीं होती, तो क्या ये talent को इतना exposure मिलता, क्यों नहीं मिलता, मैं कुछ भी होती, competition बहुत बढ़ जा सुनिये, कोई बात नहीं, special case नहीं, special case तो हिजडे बहुत सारे हैं, तो सिर्फ बहुत सारे मर्द देवां क्यों नहीं बने, आप channel head हो न, बहुत सारे मर्दों में बहुत सारे talent है, बहुत सारे exposure है, आप लोगों को तो पुरुष प्रदान समाज है, आपको तो पुरा खु अच्छा ही थी न, तब मुझे नहीं पता था न, मैं हिजड़ा बनूंगे, और हिजड़ा बनने के बाद, चाहे मैं आज dancer रहती तो मैं बहुत famous dancer रहती, कितनी society को सुधारने की बात लक्समी जी करते है, society में ये गलती है, ये नहीं, मैं अपने दृष्टे कोन रखती है, लेकिन हिजड़ा समाज भी बहुत बदनाम है, उनके reform के लिए, लक्समी जी ने कितना काम किया, ये आप खुद जानते हैं, मैं आपके मुझे हमारे viewers को सुनवाना चाहता हूँ, तो ऐसा होगा ना मैं खुद की बड़ाई, ये नो, क्योंकि समाब के जब format में जवाब आ देखे, हम लोगों ने जब social work start के 1999 में तब इश्या की पहली संगतना शुरू ही, Shabina Francis और Priya Babu मेरे साथ, और actually Shabina Francis और Priya Babu का ये आइडिया था, और मैंने उनको financially मदद करी थी, क्योंकि मैं मौडल कोडिनेशन में ती और Shabina मेरे साथ थी, आगे जाके Shabina became the first doctorate of हमारे India की, Tata Institute of Social Sciences System उन्होंने PhD किया, now she is Dr. Shabina Francis, जो हिजडो में मेरी पहली गुरू बनी, तो उनको कुछ community pressure के वज़े से वो organization नहीं चला पाई, तो वो south में चली गई, और ये organization पूरा मेरे कंदे पे आगया, एक बार में कमाटी पूरा गई, Red Light District, जहां पे हिजडो की पुरी जहां ली थी, और आज भी है, और जब में उन हिजडो को बाहर functions में मिलती थी, तो as it is, अब आप हिजडो को देखते हैं, सजे धजे, हस्ते खेलते, तो मुझे एहसास नहीं हुआ कि क्या होता है actually, पर जब में Red Light Brothels में गई, तब मैंने जब उनका रहने का condition देखा, और जब मेंने बात्चीत में पूची कि मितलब कैसे क्या, जब एक हिजडे नहीं बोला कि मितलब, I just asked कि क्या rate, तो कभी बोलती 20 रुपे, 50 रुपे, तो मुझे खुद पे शरम आ गई, और मैं धन्यवाद करती हूँ कि मेरे पिता जी को मितलब में असली मर्द थे जनों के प कि कोई पढ़ा लिखा और अनपढ़ भी वेक्ती, अपने बच्चों के बेडरूम में जाके नहीं देखता कि वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने एक इंट्रिव्य में कहता है, तो मेरे लिए मेरे बच्चा है, ना, लक्ष्मी जी, ट्रांसजेंडर को, हिजडे को खास करके ऐ आई, फादो, मदर, यह जो थी कमई उसको आपने बोला कि मैं बलेस्ट चैल थी, यह जो ट्रांसेंडर का ही पूरी कम्यूनीटी है, तो यू फिल दिट यह उनको फिजिकल जो उनको प्राबलेम में उसकी वजह से यह हो रहे है, यह साइक ओलोजिकल पराबलेम की वजह से यह सवाल कि बाद वाला सवाल में बाद में बूचूँगा आप इसको किस तरह से ले दे कि इस फीजिकल और साइकलोजिकल इस नाट फीजिकल इस साइकलोजिकल यह बात क्या है कि समाज ने लेंगिकता को कलंक के रूप में देखना शुरू कर दिया आज जब हम European dustbin और US dustbin बन चुके हैं और हम कुछ worse अब करना चाहते हैं जो यूरोप और US में हो रहा है और हम अपना culture बूलते जा रहे हैं आज उसी का परिणाम है कि खुद के आंगन के बच्चों को लोग बाहर निकाल के फेग देते हैं क्योंकि उनकी लेंगिकता अलग है अब मेरा दूसरा सवा इसी मामले को लेके ज्यादा तर लोग 99% हीजडास पूरे हिंदुस्तान में यह कहते है कि यह देवी मा का पुनिया है और उसकी वजा से वो लोग पैसा इखटा कर दे उसको कितना justify करेंगा यह तो culture है यह तो मेरा culture है जब राम पैदा हुए थे तो भी हिजड़ोंने बधाई बजाई थी जब कृष्ण पैदा हुए थे तो भी बजाई थी दुआरका में जो भी खुष्यां होती थी तब भी हम थे बउच्रमाता का वजूद आज भी वैसे ही है यह तो मेरा culture है आप किस भगवान को मानते है मतलब कोई तो कुल देवी आपके कौन से है कुल देवी चामुंडा जी देवी पहले तो वहां बली चड़ती थी आज भी अगर आपका परंपरा रहा होगा तो आप अपने आपके पूर्वा इस परंपरा को लेके ज्यादा सोसाइटी को परेशान करना उसको जस्टिफाइटर थे परेशान परेशान क्यों वही तो एक जरिया बच्चा है कि मेरे 50 फिघ्रे जो मेरे घर में हैना पहले तो 10 बच्चे होते थे सही बात है मेरी माने 7 बच्चो को जनम दिया उसमें से हम 3 जिन्दा रहे यानि पैसा पैसा लेने के लिए किसी को परशान करे तो चले फारीशान कहां पर ये मेरी परी बात तो नहीं सुनते आप तो पहले दस बच्चे पैदा होती तो दस बधाईयां होती थी लोग चावल दाल सब कुछ देते थे आज महंगाई बढ़ती है कांदे के प्यास का भाव बढ़ जाता है तो सरकार बदल जाती है ना तो आज हमारे आज हम तो अपने बुढ़ों को old age home में नहीं डाल रहे हैं अज सब का पेठ है खाने के लिए नहीं सुनिये सुनिये चलो मैं सुनों तो आज अगर और कोई परेशान और कोई जबरदस्ती तो आपके जब से निकाल के दे रहा है आप खुद डर के दे रहे और ये डर आपके समाज ने खुद बनाया हुआ है क्यूंकि आप लोगों ने हमारे समाज को दर किनार किया उसको पड़े लिखे होने की जरूरत निया कोई समाथ से हिजड़ा गुजरात में से चूज कीजिए नहीं होगा तो हम लक्षे ट्रस से या हम मैं इंग धूद दोन के आपको देती हूं आपके अंदर हिम्मत है जवाब देने के लिए चल अब देखो यह वंसाइड हो गया आपको मेरी बात अब यहां जीत आती है आई जित हम चलो ठीक है जब और जीत करेगी तो चलेगा आपको में जित करूंगी तो बुरह लगती हूं एक लिमिट तक होगा ओंस्क्रीन नहीं करेगी वह करने नहीं करने तो मैं तो करूंगी अब स्क्रीन समय अपना हक मान रही वह समझ जाएगी कि पूछ रहा है तो कुछ अच्छा ही सवाल पूछेगा जो बच्चा ज्यादा चिलाता है उसको मा ज्यादा खिलाती है आज तो मेरे को मेरा हक ही नहीं है मेरे मनुष्य होने का वजूद समाज नहीं मुझ से खीचा ह तो वो समाज को हक नहीं बनता है किस माप दंड पे वो समाज बोलेगा कि हम लोग जित कर रहे हैं। अरे मैं तुझ जित करूंगी। आज यह जाडू मानने का काम नहीं मिलता। आज जो बच्छा पढ़ाई करने का इच्छा भी रखता है। कि इतने हिजला कमेंट्री में कितने लोग ऐसे हैं जो सोसाइटी में क्योंकि यह बात भी एक सर्वे में आया हुआ है कि उन लोगों को इस तरह से पैसा करने में इतना अच्छा पैसा मिल जाता है कि उनको वो काम करना नहीं है, they don't want to join the society. कितने लोगों ने अप्रोच किया और कितने लोगों ने रिजेक्ट किया अभी तो कहां पर बॉक्सी बना सुप्रीम कोट के वर्डिक्ट की बाद तो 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 सामने से जाएंगे आपके पास आपके पास आज women's work policy है, man's work policy है, transgenders का work policy है आपके पास लेकिन सामने से जाए और नहीं थे काम, तब जाके आप चिलाए तो बहुत सही है, अरी आप वैसा environment ही नहीं बनाए है न जहांपे कोई जैसे आज लक्ष्मी जी निकले, अजर लक्ष्मी जी कर सकते है, तो बाती सब लोगों को लक्ष्मी जी क्यों inspire नहीं कर सकते है, अरे inspiration को very simple, आज डॉक्टर सबीना फ्रांसिस पहली ही जड़ा है trans woman, जिन्होंने प्येजडी करा है, आज भी वो घर में और बैठी है क्योंकि उसको कोई job नहीं है, उस वो त से जादा पड़ी लिखी, उसने डॉक्टरेट किया है, she should get a job, और ये समाज में उसके नहीं job नहीं है, मैं परसो मतलब में कहां, जैपूर से आई थी, I was speaking to her on phone, बोली, लक्ष्मी, I had tried to apply, वो दो जगे काम भी ट्राइ करी, तो उनके जो कलीज है साथ में उसको इतना टॉ रचर के दर, she left the job, जैपूर में ना जैपूर, it's Bombay, Bombay, okay, there are many such incidents in life, का मतलब, लॉक्त होना जोरू है, यह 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 कूंगा, बाड़ कूल गर्म तो यह दर्श्ट मिद्रो, लक्समी जी पूतानी जे व्याथा चैने खासके ने हिज्रा कम्यूनिटी नी एनी वात लईने अंतिम तबाकानी वातों गरिश्विक विरामबाद विरामबाद फरीयक और सोगेश अपनों कारेगरम आती थिमा लक्षमी जी आपने बहुत ही मतलब आक्रोश से ब्रेक से पहले आपने बताया कि मैंने बड़े प्यार से बोला अंतरात्मा इतरी जोर से अंतरात्मा से आवाज रही थी क्योंकि इतनी सारी तकलीफ है लक्षमी जी भूलिये ना जी पॉलिटिशिन्स अपनी गरम रोटी से एखते हैं इशूज को लेके धर्म जात सब पे सब जगा ट्राइ कर लिया होगा नी पॉलिटिशिन्स बहुत अच्छे पॉलिटिशिन्स भी हैं और कुछ ऐसे हैं कि जो नहीं कुछ सुनना चाहते है और अगर हम कहते गुजरात मौडल हे पूरी देश में आप तो जानती है आज पूरे दुनिया में चिला रहें कि गुजरात मौडल है अब मानते हो? गुघरादी से ऩी मेरे मानने या मानने से अगर मेरे कम्मुटी के एक बंदे का बhara हुग गुजरात में हुआ रहता है तो मैं मानने मेरे को क्या जा चुछा अब यह पीछड़ा हुआ है यहां तक यह इनिशेटिव नहीं लिया अंगल में लिया है तो यह अ गुजुरात का बड़ा हो सकता है, human development में गुजुरात उतना बड़ा नहीं है आज भी middle class और higher middle class community में औरतों का malnutrition होता है तब आपके politicians कहते हैं यह लोग figure बना रही है I didn't understand this और as a reporter or sensible मतलब इंसान भी कोई यह समझ नहीं पाएगा ना यह बात आज भी आदिवासियों को अगर GTP growth इतना बड़ा है तो वह आदिवासियों के इतनी व्यता मतलब आदिवासियों के नॉर्मल मर्द औरतों की बात के रही हूं उनकी जिंदगी इतनी दूभर क्यों है आज भी interior में जाएज आज आपके इतनी सारे nomadic tribes और यह हैं कि मेरे इसाब से बार पे जो बैंड लगाया गया था क्या उसको मानते हैं अब turning point उसी वक्त से लक्समी जी के लिडर्शिप quality भार आई थी नहीं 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 तो दूनिया की आखे खोलने की काम कर रही है कि कब-कब ऐसास हुआ कि yes boss your leadership quality you have to take the initiative जब Asia-Pacific sex workers network ने कहा कि Lakshmi will represent us in UN तो मैं बोली मैं बोली मैं US नहीं जाओंगी बिलकुम नहीं not at all मैं वो councillor के बाहर लाइन में नहीं खडा रहना है मुझे ऐसे देश्मी ही नहीं जाना है कि जहां पर मतलब I have to go as Lakshmi तो मैंने बोला नहीं नहीं ऐसे तो उन्होंने बोला नहीं लक्षमी you have to remember me I have sex work कभी किया नहीं बोले you know much more about our हमारी व्यथाओं को आप अच्छे से जानती और अगर नहीं जाती तो हम बताएंगे आप जाके रिप्रेसेंट करें आप रिप्रेसेंट करोगी पूरी अश्या प्रसिफिक को और जब मैं UN Manhattan पहुची और UN Building में जब मैं गई और जो General Hall है Assembly Hall के जब मैं वैली में चल रही थी सारी दुनिया की जंड़ वहां पे था और वहां पे मेरे को कोई सोर्स नहीं कोई कुछ नहीं मैं पहुची और मैंने जब तिरंगा को हाथ लगाया तो मुझे हैसास था कि मैं पहली किंडर रहूंगी कि मैं यहां पे UN में आके अपने तिरंगे को आख लगा रही नाव लाश्ट रहूंड मैं नाम बोलूंगा कोई भी आप अपने विचार एक लाइन में उस नाम के साथ चाहते हूंगा चाहते हूंगा I'm ready Devang Manvendra My brother Sachin Tendulkar Salman A very good friend Lalu Rahul Gandhi Okay, I got the answer I'll give you the answer Rahul Gandhi True Politician होना जरूरी है और Politics सीखना जरूरी है Mr. Kavi Ashok Rav Kavi A gay activist Narendra Modi Smartest politician Lakshmi Lakshmi Is Lakshmi Okay fine, at last, at last कौन सा गाना ऐसा है जो गुन गुनाना Lakshmi Ji पसंद करती है और जब भी अकेले होते तो वो गाना तो अपनी लपसों पे आई जाता है ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो भले छीने लो मुझसे तोड़ा तोड़ा गुन-गुन के गुन-गुन के गुन-गुनाना नहीं ये तो कवीता है और कवीता के जैसे बलूंगे मैं ये ही चाहूंगे कि उसका भी बच्पन संजोए रहे और उनके बच्पन में में अपना बच्पन देखना चाहती हूं और लास्ट अंतीम स्वाल मुझे अभी एक पूछना मुझे लगा कि पूछना ही चाहिए मुझे इतना जोश इतना confidence वाली लक्ष्मी कि सबसे ज्यादा एंबरेजिंग मुमेंट कौन सी दी जब आखे भर आई दी लक्ष्मी जी कि कोई एक ऐसी मुमेंट When I had lost my father और में रो भी नहीं पाई थी मेरी सिर्फ आंके भर के में पत्थर हो गई थी और बाप का खोने का दर्द में बहुत मतलब अब तक भी मिचो ऐसे लगता है कि मेरे पिताजी हमेशा मेरे साथ है पर वो ऐसा शन होता है कि हम दुनिया में सब कुछ पालेंगे पर अपने माबापको नहीं पापाएंगे बापस और यही बात आज हमारे मुख्यधार समाजवाले नहीं समझते कि माबाप कितनी सद्रूरी होते हैं यही बात बात करने के लिए दर्शक में दुरहाती वात लक्ष्मी नारायन त्रिपाटी साथ है नी लक्ष्मी जी एक एक रेक्रेक्टर जैने सतत्त एक्टिविटी एवी करी छे के जेमा आ कम्यूनिटी माटे फक्त महराश्वानी हिंदूस्तान मानी परंदू समगर विवीश के एमना जे मिशन छे मुशन छे तेमा एक कामियाबरे आप प्रकारना जिटला पन लोकों जे जा कम्यूनिटी माचे ते लोकों ने तेमना हक परापता है फरीवार खुब खुब आभार आपनों लक्ष्मी जी फरी मलीशन नेक्स्ट एपीसोड मां एक नवा आत ती दी साथे त्या सुरे जाप्ष नमस्कार